नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel learn easy by Guru ji में। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं CTET CTET में जो आपका सेकंड पेपर होता है उसमें जो sst का विषय यानी सामाजिक विषय होता है उससे रिलेटेड कुछ कुछ हम लोग महत्वपूर्ण प्रश्न को देखने वाले हैं। यह प्रश्न आपके जनवरी 2022 में सभी प्रश्न पूछे गए हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं हम लोग पहला प्रश्न। पहला प्रश्न इस प्रकार से दिया हुआ है, निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चयन करें। कथन ए है, कृषि मजदूर काम की तलाश में शहरों में प्रवासन करते हैं। इसका कारण आर दिया है, कृषि और कारखानों का काम अल्पकालिक होने के कारण कृषि मजदूरी और अल्पकालिक कारखानों में काम करना सरल हो जाता है। इसमें से कुछ विकल्प दिया है, इस विकल्प को हमें चुनना है। ए और आर दोनों सही है, आर सही व्याख्या करता है ये कि ए सही है लेकिन आर गलत है, ए और आर दोनों गलत हैं, ए और आर दोनों सही है लेकिन आर सही व्याख्या नहीं करता है ये कि। यह यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ पूछा जा चुका है। तो इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में बनते हैं। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ए सही है लेकिन आर गलत है। यानी जो कथन ए है, कृषि मजदूर काम की तलाश में शहरों में प्रवासन करते हैं, किंतु जो कारण दिया हुआ है यह आपके गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न ज्ञानात्मक प्रक्रिया के समझ पहलू का आकलन करता है। कुछ पॉइंट दिया हुआ है। पॉइंट ए है, कृषि विकास शब्द से आप क्या समझते हैं। बी है, लोगों को एक संसाधन की तरह क्यों माना जाता है। सी है, जनसंख्या विस्फोट को परिभाषित कीजिए। डी है, तीन विशेषताओं को सूचीबद्ध कीजिए जो जनसंख्या बदलाव परिवर्तन का कारण बनती है। और ई है, एक नए कानून के विधिकर लागू होने में नागरिक क्या भूमिका निभा सकते हैं। इसमें से क्या करना है हमें, जो ज्ञानात्मक प्रक्रिया के समझ पहलू का आकलन कौन करता है, इस पॉइंट में उसमें हमें टिक करना है। तो इसमें जो ए पॉइंट ए दिया हुआ है, कृषि विकास शब्द से आप क्या समझते हैं, ये सही हो जाएगा। जो बी है, लोगों को एक संसाधन की तरह क्यों माना जाता है, ये भी सही हो जाएगा। जो सी है ये गलत हो जाएगा, जनसंख्या विस्फोट को परिभाषित कीजिए। और जो डी है ये भी गलत हो जाएगा। जो ई है ये सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ए बी और ई सही हो जाएगा, बाकी सी और डी इसमें गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, आदिवासी विषय यानी थीम पर चर्चा करते हुए सामाजिक विज्ञान के अध्यापक से अपेक्षा की जा की जाती है कि समाज में प्रभावशाली वर्ग द्वारा द्वारा आदिवासियों के सामाजिक स्तर को देखे जाने पर प्रकाश डालें। बी है, कक्षा में चर्चा के दौरान विभिन्न स्थानीय उदाहरणों को प्रस्तुत करें। सी है, केवल पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु पर संवेदनात्मक तरीके से चर्चा करें। और डी है, मुख्यतः सामाजिक हस्ताक्षरण के मुद्दों को प्रस्तुत करें। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, कक्षा में चर्चा के दौरान विभिन्न स्थानीय उदाहरणों को प्रस्तुत करें, ये आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, चौंतीस है, कथन ए और बी को पढ़कर सही विकल्प का चुनाव कीजिए। कथन ए है, अशोक का धम्म ईश्वर की पूजा पर बल देता है। जो अशोक का धम्म है कह रहा है ईश्वर की पूजा पर बल देता है। और कथन बी है, अशोक का धम्म बुद्ध के उपदेशों से प्रेरित था। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, केवल बी सही हो जाएगा, क्योंकि अशोक का जो धम्म है वो बुद्ध के उपदेशों से क्या था, प्रेरित था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सामाजिक सुधार और जातीय अनुमूलक के संदर्भ में सही है? ऑप्शन ए है, प्रियान ने सभी धर्मों के आदर्शों को एक साथ लाने और आध्यात्मिक अभ्यासों के द्वारा मोक्ष के लिए प्रयास किया। बी है, परमहंस मंडल में सॉरी परमहंस मंडल के बहुत से सदस्य चर्मकार थे, यानी चमड़े का कार्य करते थे। सी है, राजा राम मोहन राय ने जातिगत असमानता को चुनौती देने वाली बुद्ध संप्रदाय की एक पाठ्य सामग्री का अनुवाद किया था। और डी है, सिंह सभा के नेताओं ने केवल धार्मिक शिक्षण पर बल दिया। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, राजा राम मोहन राय ने जातिगत असमानता को चुनौती देने वाली बुद्ध संप्रदाय की एक पाठ्य सामग्री का अनुवाद किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन के संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। कथन ये दिया हुआ है, विश्व के अनेक भागों में मनुष्य ने अपने क्रियाकलापों से अनेक जातियों के प्राकृतिक आवासों में उथल पुथल कर दी। ये तो ऑप्शन सही है, ये तो आप लोग अपने दैनिक जीवन में देखते ही होंगे। कुछ कुछ ऑप्शन इधर दे दिया है, इसको हम लोग देखेंगे। कथन भी कह रहा है, प्रजातियां जो विलुप्त होने की कगार पर है उनको जागरूकता बढ़ाने से संरक्षित किया जा सकता है। और सी दिया है, भारत में शेरों, चीतों, बाघों, भारतीय सारंग का शिकार अवैध है। तो इसका इसमें जो बी है, जो ऑप्शन ए है, ए और बी दोनों सही है, बी लेकिन यहाँ पे जो सी दिया हुआ है, भारत में शेरों, चीतों और बाघों, भारतीय सारंग का शिकार अवैध है, ये ऑप्शन सही नहीं है, बाकी ए और बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सामाजिक विज्ञान शिक्षण में सामाजिक रचनावाद बल देता है, किस पे बल देता है? परीक्षा आधारित अधिगम पर, निष्क्रिय आधारित अधिगम पर, सूचना आधारित अधिगम पर या प्रयोगात्मक अधिगम पर। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, प्रयोगात्मक अधिगम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अड़तीस देखेंगे, भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष है और विभिन्न प्रकार से धार्मिक भेदभाव रोकता है, इस वाक्य से वाक्य में राज्य शब्द का क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए है, संप्रभु लोगों की राजनीतिक संस्था जो निश्चित भूभाग में रहते हैं, देश की सरकार की संपत्ति, देश की चुनी हुई सरकार, सरकार का विस्तृत कार्यक्षेत्र, यानी धर्मनिरपेक्ष में जो है राज्य शब्द का क्या इसमें शाब्दिक अर्थ पूछ रहा है। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, संप्रभु लोगों की राजनीतिक संस्था जो निश्चित भूभाग में रहते हैं, उसी को क्या कहते हैं हम लोग, राज्य कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, उनतालीस है, इक्तादार और जागीरों के विषय में कौन सा कथन सही है? यहाँ पे इक्तादार, जो इक्तादार हैं और जो जागीरदार हैं उसके विषय में कौन से कथन इसमें सही है? ए है, ये पद विशिष्ट क्षेत्रों के नायक, नायकों यानी सैनिकों को क्रमशः दिल्ली सल्तनत और मुगल शासन में दिए जाते थे। जो इक्तादार हैं और जागीरदार हैं इनके विषय में हमें बताना है। बी है, वे अपनी भूमि क्षेत्र जिसे क्रमशः इक्ता और जागीर कहते हैं, कहते थे, वहाँ रहकर वहाँ का प्रशासन चलाते थे। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, केवल ए। जो ए है यानी ये क्या कहें, ये नायकों और सैनिकों के क्रमशः दिल्ली सल्तनत और मुगल शासन में दिए जाते थे। यानी नायकों के रूप में और सैनिकों के रूप में क्या होते थे, दिल्ली सल्तनत में इनको भेजे जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, किस देशांतर को भारत के लिए मानक यामोत्तर माना गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बयासी डिग्री तीस मिनट पूरब। नेक्स्ट क्वेश्चन इकतालीस देखेंगे, नीचे दी गई ए व बी विशेषताओं के आधार पर वायुमंडल की परत की पहचान कीजिए। आयनमंडल इस परत का एक भाग है, रेडियो संचालन में यह परत मदद करती है। यानी इसमें कुछ मंडल दे दिए हैं और इसमें से कुछ ये ए और बी उसकी विशेषता बता रहा है। तो कौन से मंडल होंगे, क्या ये मध्य मंडल है, क्षोभ मंडल या समताप मंडल या बाह्य मंडल है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, ये बाह्य मंडल है। यानी इसको आयन मंडल इस परत का एक भाग है और रेडियो संचलन में यह परत मदद करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, विद्यालय में मिड डे मील बांटने के दौरान दलित समुदाय से संबंधित विद्यार्थियों के समूह को अलग बैठने के लिए कहा गया, यह उनके मौलिक अधिकारों का हनन है। वह न्याय प्राप्त करने के लिए क्या कर सकते हैं? वे इस ऑप्शन है, वे इस कार्य के विरुद्ध विद्यालय प्रशासन को शिकायत कर सकते हैं। बी है, वे एससी तथा एसटी के लिए गठित राष्ट्रीय समिति के अध्यक्ष को शिकायत लिख सकते हैं। सी है, वे विद्यालय प्रशासन के खिलाफ कोर्ट जाकर केस दाखिल कर सकते हैं। तो ए और बी और सी में कौन कौन से सही हैं, इसको हमें टिक करने हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, ए बी और सी तीनों क्या है, सही है। ए भी सही है, बी और सी तीनों ऑप्शन सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मुझे इतिहास उबाऊ लगता है क्योंकि यह केवल तिथियों को याद करने के बारे में है। सामाजिक विज्ञान के अध्यापक के तौर पर इस तरह की सम, समय संबंधित अवधारणाओं को दूर करने के लिए आप किस पर जोर देंगे? ऑप्शन ए है विभिन्न घटनाओं के संदर्भ में छात्रों को भूमिका अदा करने पर, ऐतिहासिक वृत्त चित्र दिखाएंगे, चर्चा करेंगे कि कैसे इतिहास लोगों विचारों के बारे में है तथा कैसे शताब्दियों में संस्कृतियां और समाज बदल गए हैं। और डी है छात्रों को समझाएंगे कि इतिहास शासकों और उनके जीवन के बारे में है जिसे जानना चाहिए। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। चर्चा करेंगे कि कैसे इतिहास लोगों, विचारों के बारे में है और तथा कैसे शताब्दियों में संस्कृतियां और समाज बदल गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तैंतालीस, चौवालीस देखेंगे। इन वाक ये जो भी प्रश्न हम लोग देख रहे हैं सभी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, यानी 2022 जनवरी 2022 के जो भी एग्जाम हुआ था उसमें यह प्रश्न पूछा गया था। इन वक्तव्यों पर विचार कर सही विकल्प चुनिए। ए है जनसंख्या पिरामिड का चौड़ा आधार भविष्य में बढ़ती हुई श्रमिक शक्ति का संकेत देता है। बी है एक देश की जनसंख्या में बड़ी संख्या में छोटे बच्चों की संख्या होने से देश के लिए श्रम बाजार में आर्थिक लाभ की स्थिति होती है। सी है जनसंख्या पिरामिड का आधार मृत्यु स्तर और शिखर जनसंख्या दर्शाता है। तो चौवालीस का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। केवल ये जो है वही सत्य है, जो ए है सत्य है, बाकी आपके बी और सी गलत है। यानी जनसंख्या पिरामिड का चौड़ा आधार भविष्य में बढ़ती हुई श्रमिक शक्ति का संकेत देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। औपनिवेशिक भारत के संदर्भ में इन वक्तव्यों पर विचार करें और सही विकल्प चुनिए। ए है अंग्रेजों ने जनजातियों के कल्याण के लिए वनों में गांव बसाने का निर्णय लिया। बी है औपनिवेशिक अधिकारियों ने जनजातियों को इस शर्त पर कि वे वन विभाग के लिए श्रमिकों के रूप में काम करेंगे, वनों में कुछ टुकड़े भूमि पर झूम खेती के अनुमति दी। तो यहाँ पे दिया है ए सत्य है और बी सॉरी ए असत्य है बी सत्य है, ए सत्य है और बी असत्य है, ए और दोनों असत्य हैं, ए और बी दोनों सत्य हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो है ए असत्य है किंतु बी सत्य है। जो ए है ए असत्य है और जो बी है यानी औपनिवेशिक अधिकारियों ने जनजातियों को इस शर्त पर कि वे वन विभाग के लिए श्रमिकों के रूप में काम करेंगे, वनों में कुछ टुकड़े यानी भूमि पर खेती यानी झूम की खेती की अनुमति दी। आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुदेशन प्रक्रिया में मूल्यांकन होता है। छियालीस है प्रश्न छियालीस है अनुदेशन प्रक्रिया में मूल्यांकन होता है। निदान सॉरी निदानात्मक आकलन, रचनात्मक आकलन, योगात्मक आकलन या स्थानांतरण आकलन का, इसमें से कौन होता है और उपयुक्त में से कौन सा विकल्प सही है, इसको हमें चुनना है। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ए और दो यानी पहला और दूसरा, यानी अनुदेशन प्रक्रिया में निदानात्मक आकलन और रचनात्मक आकलन यानी मूल्यांकन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
विश्व की सबसे भयानक औद्योगिक त्रासदियों में से एक वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल में हुई थी। यूनियन कार्बन कार्बाइड एक अमेरिकी कंपनी की फैक्ट्री थी जिससे यह प्रारंभ हुई। यह आपदा कोई दुर्घटना नहीं थी क्योंकि <clears throat> ये कह रहा है श्रमिकों की जरूरतों और हितों की दोनों सरकार और निजी कंपनियों द्वारा अवहेलना की गई। श्रमिकों के जीवन की रक्षा के लिए कोई कानून या अधिकार नहीं थे। बी श्रमिक संघों में श्रमिक संघों ने व्यावसायिक खतरों के बारे में कोई मुद्दा नहीं उठाया। कम सी है कंपनी ने लागत में कटौती के लिए जानबूझकर आवश्यक सुरक्षा उपायों की अनदेख अनदेखी की। और डी है कंपनी ने अपने कर्मचारियों के लिए कोई जीवन बीमा पॉलिसी नहीं की थी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। कंपनी ने लागत में कटौती के लिए जानबूझकर आवश्यक सुरक्षा उपायों की <coughs> अनदेखी की। आगे हम लोग देखेंगे, आरंभिक स्तर पर भारत में ग्रामीण प्रशासन विषय पर कक्षा में संज्ञानात्मक रूप से चर्चा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से शिक्षण अधिगम उपयुक्त युक्ति उपयुक्त है? भूमि अदा करना यानी रोल प्ले करना, समय सीमा, सी है अंतमुक्त यानी ओपन एंडेड प्रश्न। प्रश्न एक बार और हम लोग सुनेंगे। आरंभिक स्तर पर यानी प्रारंभिक स्तर पर भारत में ग्रामीण प्रशासन विषय पर कक्षा में संज्ञानात्मक रूप से चर्चा करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम युक्ति उपयुक्त है? कह रहा है भूमिका अदा करना यानी रोल प्ले करना, बी है समय सीमा, सी है अंतमुक्त यानी ओपन एंडेड प्रश्न। तो सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें ए बी और सी सही है, ए और सी सही है, बी और सी सही है, ए और डी बी सही है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, बी ए और सी सही है, ए और सी सही है, यानी रोल प्ले करना और ओपन एंडेड क्वेश्चन करना। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार ग्रहों का उचित क्रम कौन सा है? यानी सूर्य से उनकी दूरी के अनुसार ग्रहों का उचित क्रम कौन सा है? दूरी के अनुसार पूछ रहा है। कह रहा है बुध, पृथ्वी, मंगल, शुक्र, बृहस्पति, शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून। क्या बुध, पृथ्वी, मंगल, शुक्र, बृहस्पति, यूरेनस, इसमें हम लोग देख लेंगे कौन सा सही है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। पहले होता है बुध होता है, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, मंगल, उसके बाद बृहस्पति, फिर शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून। ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। पहले बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर यूरेनस तथा नेपच्यून हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग पचास देखेंगे।
सुधार आंदोलन का उनके उद्गम स्थान से मिलान कीजिए। कुछ सुधार आंदोलन दिया हुआ है और स्थान दिया उसको हमें मिलान करना है। जैसे बेस समाज है, प्रार्थना समाज है और सिंह समा, समाज है। तो जो बेस समाज है इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ये मद्रास हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? मद्रास, यानी ए का दूसरा हो जाएगा और बी का तीसरा हो जाएगा। यानी प्रार्थना समाज कहाँ? मुंबई में, और सिंह समाज कहाँ आपके? लाहौर में। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ए का दूसरा, बी का तीसरा और सी का पहला। एक बार और हम लोग देख लेंगे, जो बेस समाज है वो कहाँ कहाँ से उद्गम हुआ? वह आपके मद्रास से उद्गम हुआ, जो बेस समाज है। और जो प्रार्थना समाज है वो मुंबई से, और जो सिंह समाज है वह लाहौर से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, आईने अकबरी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन कीजिए। यह अबुल फजल द्वारा लिख, लिखा गया है। बी है, इसमें विभिन्न प्रकार की चीज़ों, फसलों, कीमतों, राजस्व और मजदूरी वगैरह की का सांख्यिकी विवरण है। और सी है, यह अकबर के पूर्वजों का विवरण देती है। जो आईने अकबरी है उसमें क्या लिखा गया उसी के बारे में हमें बताना है। तो इसमें जो यह अबुल फजल द्वारा लिखी गई पुस्तक है ये तो सही है। और जो बी है इसमें से इसमें विभिन्न प्रकार की चीज़ों जैसे फसलों, कीमतों, राजस्व और मजदूरी वगैरह का सांख्यिकी विवरण है, ये भी सही है। जो सी है यह अकबर के पूर्वजों का विवरण देता है, ये गलत है, नहीं ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, उद्योग और उसके प्रकार के शिक्षण के समय अध्यापक ने नदियों में अपशिष्ट के निकास के चित्र दिखाए एवं उसके बाद चर्चा की अध्या, अध्यापक का उद्देश्य है। प्रश्न एक बार और पढ़ेंगे, उद्योग और उसके प्रकार के शिक्षण के समय अध्यापक ने नदियों में अपशिष्ट के निकास के चित्र दिखाए तथा उसके बाद चर्चा की चर्चा की। अध्यापक का उद्देश्य है, इसमें अध्यापक का उद्देश्य क्या है ये पूछ रहा है। ऑप्शन ए है उद्योग की संकल्पना को सुदृढ़ करना है, बी है उद्योग की विकास व्यवस्था को समझना है, और सी है अपशिष्ट के प्रबंध को समझना है, और डी है प्रदूषण के प्रति संवेदनशील बनाना है। उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। बी, सी और डी है, ए, बी और सी है, सी और ए, सी और डी है, ए, बी और डी है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ए, बी और डी, ए, बी और डी। इसका उद्देश्य क्या हो जाएगा? उद्योग की संकल्पना को सुदृढ़ करना है, यानी ए हो जाएगा, बी हो जाएगा और डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा आकलन पद स्थापना या पदोन्नति चर्चा के लिए आमतौर पर महत्वपूर्ण सूचना यानी जानकारी के तौर पर प्रयोग होती है? रचनात्मक आकलन, अधिगम का आकलन, अधिगम के लिए आकलन, अधिगम की तरह आकलन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा अधिगम का आकलन। नेक्स्ट क्वेश्चन चौवन देखेंगे, यदि आप छत्तीसगढ़ के गांव में राजकीय विद्यालय में अध्यापन कर रहे हैं तो समानता असमानता की चर्चा के लिए किस समूह को उदाहरण के लिए स्थानीय संदर्भ में प्रयोग करेंगे? चेंचू, बैगा, मननियार यानी मिस, मिसमी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा बैगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मिलान करें तथा उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पे मिलान करना है, जो अपक्षय है, अपरदन है, विसर्प है, तटबंध है, इसको हमें सही, जो इसका सही मिलान है उसे हमें करना है। तो जो ए है, एक आपका जो अपक्षय है ये सैलो के टूटने से होता है। जो अपक्षय होता है क्या होता है? सैलो, सैलोस के टूटने से होता है। जो अपरदन है, अपरदन भूदृश्य पर होने वाला क्षय है, ये यानी भूदृश्य पर होने वाला क्या है? क्षय है। विसर्प है, जो विसर्प होता है नदियों द्वारा निर्मित बड़े मोड़ होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? विसर्प कहते हैं। और जो तटबंध है नदी के उत्पित उत्थित तट है, ये ऑप्शन तीन हो जाएगा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मुस्लिम समुदाय एक हाशियाकृत समुदाय है, इस विषय पर होने वाली एक वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए आप छात्रों की एक सामाजिक विज्ञान अध्यापक के रूप में किस प्रकार सहायता करेंगे? उन्हें वर्ष 2011 की भारत की जनगणना रिपोर्ट का अवलोकन करने के लिए कहेंगे। बी कह रहा है उन्हें संविधान में अल्पसंख्यकों के विषय में दिए गए अनुच्छेदों को पढ़ने के लिए कहेंगे। कुछ ऑप्शन इधर दिया इसको हम लोग देख लेंगे। और सी ऑप्शन कह रहा है उन्हें मुस्लिम पड़ोस में ले ले जाएंगे। और डी कह रहा है लोक सेवाओं में मुस्लिम की संख्या संबंधी डाटा कक्षा में लाकर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका, कुछ ऑप्शन दिया है ए बी और डी कह रहा है, ए बी सी और डी है, बी सी और डी है, ए बी और सी है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ए बी और सी, जो जो भी ऑप्शन दिया है सभी क्या है, सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्रश्न संतावन दिया हुआ है, प्राथमिक स्तर पर छात्रों के लिए दिशा की संकल्पना को प्रस्तुत करने के लिए सर्वोत्तम संसाधन क्या हो सकता है?
पोस्टर हो सकता है, मानचित्र, ग्राफ पेपर या कहानी पुस्तक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, मानचित्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग अंठावन देखेंगे। निम्न कथनों को पढ़कर सही विकल्प का चयन कीजिए। कथन ए है, कुछ देशों का अक्षांशीय विस्तार काफ़ी अधिक है। इसका कारण आर दिया है, कुछ देशों में ये एक से अधिक मानक समय अपनाए गए हैं। ऑप्शन ए है, ए तथा आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है कि बी है, ए सही है किंतु आर गलत है। सी है, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर सही व्याख्या नहीं करता है कि डी है, ए ए तथा आर दोनों गलत हैं। तो अंठावन का सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ए तथा आर दोनों सही हैं किंतु आर सही व्याख्या नहीं करता है ए की, यानी जो भी कथन है दोनों कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। यहाँ पे कुछ मिलान कीजिए, कुछ पर, आ, कुछ ऐसे चीज़ दिया जैसे विलियम जेम्स दिया है, रविन्द्रनाथ टैगोर, महात्मा गांधी और थॉमस मैकाले, इनको हमें क्या करना है, मिलान करना है। <clears throat> तो यहाँ जो विलियम जेम्स है ये आपका हो जाएगा प्राचीन संस्कृति का सम्मान, और जो रविन्द्रनाथ टैगोर हैं बी का आपका जो चौथा है प्राकृतिक वातावरण में सीखना, और महात्मा गांधी जो सी है ये हो जाएगा आपका अंग्रेजों द्वारा अंग्रेजी शिक्षा के आलोचक थे, और थॉमस मैकाले जो डी हैं यह अंग्रेजी अंग्रेजी भाषा का प्रसारक यानी प्रसार करने वाले थे। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ए का दूसरा, बी का चौथा, सी का तीसरा और डी का पहला हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। मान लीजिए कि कोई विद्यार्थी जीविका पर सरकारी योजनाओं के प्रभाव के बारे में अध्ययन करना चाहता है, उसे मुख्य रूप से की आवश्यकता हो सकती है, इसमें से किस चीज़ की आवश्यकता हो सकती है उसे हमें बताना है। यह है केवल द्वितीय आंकड़ों की एकत्र करने में सांख्यिकीय औजारों को प्रयोग करने की योग्यता, योजनाओं योजना की जानकारी को इकट्ठा करना, तुलनात्मक समूहों का सूत्रीकरण यानी प्रतिपादन करना। तो साठ का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, तुलनात्मक समूहों का सूत्रीकरण यानी प्रतिपादन करना। सॉरी इसमें डी सही हो जाएगा, केवल बी सी और डी, केवल यहाँ पे बी सी और डी सही हो जाएगा, तीनों सही हो जाएगा, जबकि ए जो है ये यहाँ पे नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए सभी प्रश्न हैं। इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में, में बनेंगे। आप लोग को थोड़ा बहुत ये बहुत ज़्यादा टफ लग रहा होगा, लेकिन ऐसे ही प्रश्न आपके एग्जाम में बने पूछे जाते हैं। अगर आप सबको ये प्रश्न अच्छे लग रहे हों, आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो बनाए तो आपके पास जरूर पहुंचे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
लोकतंत्र और अधिकारों के बीच अंतर संबंध के बारे में कौन सा कथन अधिक मान्य है? प्रत्येक देश को, सॉरी, ए है प्रत्येक देश जो अपने नागरिकों को अधिकार देता है वह लोकतंत्र है। बी है प्रत्येक लोकतांत्रिक देश अपनी सेना को अधिकार देता है। सी है प्रत्येक देश जो लोकतंत्र है अपने नागरिकों को अधिकार देता है। और डी है प्रत्येक व्यक्ति को अधिकार दिए जाते हैं लेकिन अनिवार्य रूप से नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, प्रत्येक देश जो लोकतंत्र है अपने नागरिकों को अधिकार देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। असहयोग आंदोलन के विषय में इन वक्तव्यों पर विचार करें और सही विकल्प का चुनाव करें। ऑप्शन यहाँ पे कथन ये दिया है, यानी कि एक दिया हुआ है, इस आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों के आयात में अत्यधिक वृद्धि हुई। बी है, इस आंदोलन के दौरान ब्रिटिश प्रदत्त अधिकारियों को लौटा दिया गया और विधानमंडलों का बहिष्कार किया गया था। और सी है, इस आंदोलन के दौरान विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा, दोनों बी और सी सही सत्य है, जबकि आपका ए यहाँ पे जो दिया हुआ है गलत है। ए यहाँ पे ए कथन गलत है जबकि बी और सी सही है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। हमारे आसपास रहने वाले बहुत से लोग गरीब हैं और उनके पास खाने या पहनने के लिए पर्याप्त भोजन या वस्त्र नहीं है। कभी-कभी उनके पास रहने के लिए जगह भी नहीं होती है। इसका कारण है राजकीय अलगाव, सॉरी राजनीतिक अलगाव, निरक्षरता, असमानता, समाजीकरण। इसका क्या कारण है? इसका सही उत्तर हमें देना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, असमानता होता है। प्रश्न चौंसठ है, भारत के कौन से भाग में लगभग सभी प्रकार की वनस्पतियां पाई जाती है जो भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाने पर मिलती है? डेल्टा क्षेत्र, हिमालय यानी पूर्वी घाट यानी पश्चिमी घाट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा हिमालय। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हमारे आरंभिक कृषकों व पशुपालकों के बारे में कैसे पता चला? ये है हमारे हमारे पास उस समय का लिखित रिकॉर्ड है। बी है हमारे पास अनाजों और जानवरों की हड्डियों के साक्ष्य हैं। कैसे पता चला कि आरंभ में हमें कृषक थे और पशुपालक थे? कैसे पता चला? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जो है, केवल बी जो है सही सही हो जाएगा। हमारे पास अनाजों और जानवरों की हड्डियों के साक्ष्य हैं, जबकि लिखित रिकॉर्ड नहीं है, किसी प्रकार के लिखित रिकॉर्ड नहीं पाए गए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित प्रश्नों में से कौन सा विकल्प तथ्यात्मक ज्ञान का आकलन करता है?
समझ जुताई क्या है? अंतिम मुगल बादशाह ने अपने जीवन के अंतिम वर्ष कैसे जिए? इतिहासकार पुराने समाचार पत्रों से प्राप्त सूचनाओं को पुलिस रिपोर्ट में पाई जाने वाली सूचना से भिन्न क्यों पाए पाते हैं? और डी है, यदि आप संसद के सदस्य होते तो ऐसे दो प्रश्नों की सूची बनाइए जो आप पूछना चाहते हैं। यहाँ पे कह रहा है तथ्यात्मक ज्ञान का आकलन करते हैं, यानी तथ्यात्मक ज्ञान इसमें से कौन सा है, किस तरह के चीज़ है जो जिससे तथ्यात्मक ज्ञान का आकलन हो सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, बी और डी, जो बी है और डी है इन दोनों से क्या होगा, तथ्यात्मक ज्ञान का आकलन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मानसून के दौरान मछुआरे समुद्र में मछलियां पकड़ने नहीं जा, जा सकते हैं क्योंकि वर्षा के कारण बीमार हो जा हो, हो सकते हैं, नाव नावें वर्षा के कारण उलट सकती हैं, इस काल में मछलियां अंडे देती हैं। सही विकल्प का चयन कीजिए। तो इसका सही उत्तर आपका केवल सी हो जाएगा। इस काल में मछलियाँ क्या होती है, अंडे देती हैं, इसलिए क्या करते हैं जो भी मछुआरे होते हैं समुद्र में मछलियाँ पकड़ने नहीं जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अड़सठ है, निम्नलिखित को सामाजिक विज्ञान की कक्षा में नई संकल्पनाओं के शिक्षण के चरणों के क्रम में लगाइए। संकल्पना को स्पष्ट सॉरी संकल्पना को स्पष्ट रूप से परिभाषित करें। संकल्पना के उदाहरणों एवं गैर उदाहरणों यानी नॉन एग्जाम्पल को प्रस्तुत की, कीजिए। सी है छात्रों को पूर्व अधिग्रहित संकल्पनाओं को नई संकल्पना से जोड़ने को कहें। डी है छात्रों के उपयुक्त पूर्व संकल्पनाओं के ज्ञान को निर्धारित करें। और ई है छात्रों को नए दृष्टांतों में संकल्पना को <clears throat> प्रयोग में लाने को कहें। तो इसमें से कौन से सही हो जाएंगे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका जो सी है, यानी इसका सही क्रम हो जाएगा डी, पहला हो जाएगा डी, छात्रों के प्रश्न उपयुक्त पूर्व संकल्पनाओं के ज्ञान को निर्धारित करें। इसके बाद ए होगा, उसके बाद सी होगा, उसके बाद बी होगा और लास्ट में आपके ई होगा। यानी ये पहले नंबर पर हो जाएगा, ए आपका दूसरे पर होगा और सी आपका तीसरे पर हो जाएगा और जो बी आपका चौथे पे और ई आपके पांचवें नंबर पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, संविधान <clears throat> भारतीय संविधान ने पहली बार से ऊपर की आयु के लिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा अट्ठारह वर्ष हो जाएगा। यानी भारतीय संविधान ने पहली बार अट्ठारह वर्ष से ऊपर की आयु के लिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया हुआ है। प्रश्न सत्तर है, निम्नलिखित कथनों ए और बी पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। कथन ए है, छात्र सामाजिक संघर्षों टकराव से परिचित होते हैं, यह उन्हें भविष्य के लिए चिंतित करता है। कथन ए दिया हुआ है।
सॉरी सॉरी यहाँ पे एक चीज़ गलत हो गया है, ये आपका 21 वर्ष होगा। ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, 21 वर्ष हो जाएगा। भारतीय संविधान ने पहली बार <clears throat> यहाँ पे 21 वर्ष हो जाएगा। यहाँ पे दिए, यहाँ पे जैसे भारतीय संविधान ने पहली बार 21 वर्ष से ऊपर की आयु के लिए सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रावधान किया है। भारत में एक इकसठवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1988 के दौरान मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है। यह अनुच्छेद 326 में संशोधन के करके लागू हुआ था। इस समय भारत के राष्ट्रपति यानी अभी तो 21 वर्ष ही माना गया था, लेकिन इसको घटा के कितना कर दिया गया है, 18 वर्ष कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्न वक्तव्यों पर विचार कर सही विकल्प चुनिए। कह रहा है आमूल परिवर्तनवादी नेता मध्यम मध्यम वर्गीयवादी नेताओं की आलोचना आलोचना उनके आत्मनिर्भरता और रचनात्मक कार्यों पर जोर देने के कारण करते थे। बी है आमूल परिवर्तनवादी नेताओं का तर्क था कि लोगों को सरकार के नेक इरादों के भरोसे नहीं रहना चाहिए। और सी है आमूल परि, परिवर्तनवादी निवेदन की राजनीतिक में विश्वास करते थे, यानी आमूल परिवर्तनवादी निवेदन की राजनीति में क्या करते थे, विश्वास करते थे। ऑप्शन ए है केवल ए सत्य है, केवल बी सत्य है, बी तथा सी सत्य है, केवल ए तथा बी सत्य है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, केवल बी तथा सी सत्य है, केवल बी और सी सत्य है। यानी आमूल परिवर्तनवादी नेताओं का तर्क था कि लोगों को सरकार के नेक इरादों के भरोसे नहीं रहना चाहिए। और सी है आमूल परिवर्तनवादी निवेदन की राजनीतिक में विश्वास करते थे। आगे हम लोग देखेंगे, निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा सही विकल्प का चुनाव कीजिए। कथन ए है ध्रुव बर्फ से ढके हुए हैं क्योंकि आपतन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर बढ़ती है। बी है ध्रुव उच्च अक्षांशों पर हैं और सूर्य की किरणें यहाँ तिरछी पड़ती है। यहाँ इसमें से कौन सा सही हो जाएगा, तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ए गलत है, बी क्या है, सही है। यानी जो ए है गलत है और जो बी है वो सही है। यानी ध्रुव उच्च अक्षांशों पर हैं और सूर्य की किरणें यहाँ क्या करती हैं, तिरछी पड़ती है, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा बर्फ पाए जाते हैं। आगे हम लोग देखेंगे निम्नलिखित प्रश्नों को पढ़िए, इनमें से कौन से ज्ञानात्मक प्रक्रिया के विश्लेषण पहलू का आकलन करते हैं।
ए है देशांतरों और अक्षांशों के बीच भेद कीजिए। ग्राम सभा क्या है? अगर आपके घर में चोरी हुई है तो आप किस पुलिस थाने में अपनी शिकायत दर्ज कराएंगे? ईस्ट इंडिया कंपनी ने मुगल वंश के अंत की योजना कैसे बनाई? और ई है ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा नियुक्त किए गए सिपाही असंतुष्ट क्यों थे? तो यहाँ ज्ञानात्मक प्रक्रिया के विश्लेषण पहलू का आकलन करना है, यानी इसमें कौन ऐसे क्या कौन से तथ्य हैं, कौन से कथन है जिसमें विश्लेषण के विश्लेषण किया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ए डी और ई। इसमें से जो ए है और डी है और ई है, ये विश्लेषण विश्लेषणात्मक पहलू हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। प्राथमिक स्तर पर इतिहास का शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है उन प्रक्रियाओं में बदलाव व विकास पर समझ बनाना जिनके द्वारा मानव समाज एवं सभ्यताएं विकसित हुई हैं। बी है भारत के लोगों और क्षेत्रों में विविधता को अपने क्षेत्र के संबंध में समझाना और प्रशंसा करना। सी है आर्थिक नीतियों का नीतियों को समझाना। डी है लोकतंत्र और जिम्मेदार और क्रियाशील नागरिकों के तौर पर विकसित करना। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, उन प्रक्रियाओं में बदलाव और विकास पर समझ बनाना जिनके द्वारा मानव समाज एवं सभ्यताएं विकसित हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित जोड़ों पर विचार करें। यहाँ दिया है रूढ़ प्रतीक अनुमान और रेखा चित्र, कुछ प्रश्न कुछ ऑप्शन इधर दिए हैं, इसको छोड़ हल देते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्रश्न छिहत्तर देखेंगे। उन्नीसवीं शताब्दी के आदिवासी समूहों के बारे में निम्नलिखित दो कथनों को पढ़ें और सही विकल्प का चयन करें। वे झूम खेती करते थे, जानवरों का शिकार करते थे और वन्य उत्पादों को इकट्ठा करते थे। बी है वे एक जगह खेती करते थे, जानवरों का पालन और पोषण करते थे। उन्नीसवीं शताब्दी में जो आदिवासी समूह थे उसके बारे में हमें बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ए और बी दोनों क्या हैं, सही हैं। ए और बी दोनों क्या हैं, सही हैं। यानी वे झूम खेती करते थे, जानवरों का शिकार भी करते थे और वन्य उत्पादों को इकट्ठा करते थे। साथ में एक जगह खेती भी करते थे और जानवरों का पालन पोषण भी करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित कथनों ए और बी पर विचार कीजिए। कथन ए दिया हुआ है, हेनरी विलियम्स डेरोजिया के विद्यार्थियों ने परंपराओं और नीतियों का खंडन किया। उन्होंने स्त्रियों के लिए शिक्षा की मांग की और विचार एवं अभिव्यक्ति की आज़ादी के लिए अभियान चलाया। कथन बी है, हेनरी के विचार आमूल आमूल परिवर्तनकारी थे तथा उन्होंने अपने शिष्यों को सभी प्रकार की सत्ता पर प्रश्न उठाने के लिए प्रोत्साहित किया। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। ए और बी दोनों सही है, दोनों कथन क्या है, सही है, किंतु बी सही व्याख्या करता है ए की, और जो भी व्याख्या बी कर रहा है ए की वो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अध्यापिका छात्रों में से सॉरी अध्यापिका छात्रों से ऐसा उदाहरण पूछती है जहां सर्वोच्च न्यायालय ने दो राज्यों के बीच के झगड़े का निपटा निपटान किया हो। निम्नलिखित में कौन सा सही उदाहरण है? संरक्षित क्षेत्रों में रेल मार्ग के निर्माण से संबंधित झगड़ा, नदी जल के बंटवारे से संबंधित झगड़ा, भगोड़े की संपत्ति से संबंधित झगड़ा, जीएसटी फंड को का दो राज्यों में बंटवारे से संबंधित झगड़ा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, नदी जल के बंटवारे से संबंधित झगड़ा, क्योंकि नदी जो भी होता है एक राज्य से दूसरे राज्य में जाता है और बीच में जो भी सीमा रहता है उसको लेके क्या हो जाता है, ये झड़प हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जनजातियों के हंसियाकरण से निपट निपटने के लिए कौन सा तरीका उचित है? ऑप्शन ए है जनजातीय इतिहास प्रस्तुत कर प्रस्तुत करना, उनके लिए नृत्य प्रदर्शन का आयोजन करना, जनजातियों को अन्य स्थानिक आकर्षण रूप आकर आकर्षक रूप से चित्रित करना, जनजातियों को आंदोलन यानी वाइब्रेट दर्शित करना। जिसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा जनजातीय इतिहास प्रस्तुत करना। नेक्स्ट क्वेश्चन अस्सी हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा जन संचारण सॉरी निम्नलिखित में से कौन सा जन संचार माध्यम के संदर्भ में, में सही है? वे ग्राहक अंशदान द्वारा अपना राजस्व प्रदान करते हैं, वे कम मूल्य में प्रसारण प्रसारण सुनिश्चित करते हैं, वे कहानी तैयार करने के लिए कोई एजेंट मसौदा तय करते हैं और इनका स्वामित्व तो गरीब जनता के पास है। इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, वे कहानी तैयार करने के लिए कोई एजेंडा यानी मसौदा तय करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, एक फसल के एक फसल के संबंध में निम्न को पढ़िए। यह उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। इसमें इसे उच्च तापमान, उच्च आर्द्रता तथा उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है। सही विकल्प का चयन कीजिए, गेहूं, मक्का, ज्वार या चावल। तो इसका सही उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ये चावल हो जाएगा। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? चावल। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बदंगा शब्द से शब्द को मध्यम युगीन काल में किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? जो बदंगा है इस शब्द का मध्ययुगीन काल में किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? अभिजात वर्ग के लिए, गवर्नर के लिए, गुलामों के लिए, कुलीन के लिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ये गुलामों के लिए। यानी गुलामों को क्या कहा जाता है? बदंगा कहा जाता है। यानी जिसे बंदी बना लिया जाए उसको क्या कहा गया? बदंगा कहा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, भारतीय संविधान अल्पसंख्यकों के बहुमत के वर्चस्व को रोकता है, अर्थात ऐसी स्थितियां जहां एक समुदाय लगातार ऐसे निर्णयों को लागू कर सकता है जो अन्य समुदायों को वर्जित रख, रखते हैं और उनके हितों के विरुद्ध जाते हैं, यह संदर्भित करता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, अंतर सामुदायिक वर्चस्व को। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर तेरहवीं शताब्दी से उत्तरी भारत में नए धार्मिक विकास के विषय का परिचय देने तथा व्याख्या करने के लिए शिक्षिका द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी युक्तियां लगाई यानी अपनाई जा सकती है? कह रहा है शिक्षिका निगुण भजन गा सकती है, शिक्षिका शब्द कीर्तन की रिकॉर्डिंग चला सकती है, शिक्षा रामचरितमानस की चौपाई गा सकती है, वह विद्यार्थियों को नामघर घुमाने ले जा सकती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका जो ए है और बी है और सी है, ये तीनों सही है, बाकी जो डी है ये गलत हो जाएगा, नहीं ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे, यदि एक अध्यापिका लेखपाल या कानू कानूनगो जैसे शब्द प्रयोग कर रही है तो वह किस अध्याय यानी पाठ को पढ़ा रही है? पुलिस प्रशासन, शहरी प्रशासन, भू राजस्व रिकॉर्ड या पंचायती राज्य। यानी लेखपाल कानूनगो किस में आते हैं, इसे हमें बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ये भू राजस्व रिकॉर्ड के बारे में बता रही है यानी पढ़ा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित कथनों ए तथा बी पर विचार करें तथा सही विकल्प चुनिए। बच्चों में संज्ञानात्मक विकास के लिए अध्यापक क्या कर सकते हैं? उन्हें भावा भावानुवाद करने और खुद से नोट बनाने को उत्साहित करें। मुख्यतः साधारण पुनः स्मरण आधारित प्रश्न दें। उन्हें अपने अन्वेषण के तरीके ढंग बनाने का की अनुमति दें। और डी है उनकी समस्या समाधान यानी परिस्थितियों में भागीदारी करवाएं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, सी, ए, सी और डी, जो ए, सी और डी ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मरुस्थल के संबंध में निम्न दो कथनों पर विचार कीजिए। ठंडा मरुस्थल लद्दाख बर्फीली हवा और तेज जलाने वाले सूर्य का ताप अनुभव करता है। बी है गर्म मरुस्थल सहारा में रातें अत्यंत ठंडी होती है और तापमान गिरकर लगभग जीरो डिग्री तक पहुंच पहुंच जाता है। सही विकल्प क्या है? यानी मरुस्थल के संबंध, मरुस्थल के बारे में हमें बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए और बी दोनों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी दोनों बातें क्या हैं, सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, सही विकल्प के साथ मिलान कीजिए। यहाँ बीकानेर दिया है, मुंबई दिया है, मौसनी नाम दिया है और द्रास दिया हुआ है।
और जो बीकानेर है वो क्या है, गर्म हवा हवा से संबंधित है। और जो मुंबई है ये यहाँ पे आर्द्र हवाएं चलती हैं। और जो मौसिन राम है, मौसिन राम यहाँ पे क्या होता है, वर्षा क्षेत्र यानी बहुत ज़्यादा वर्षा होती है। और जो द्रास है ये ठंड ठंड वाली क्षेत्र है। तो उम्मीद करें आप लोग को यह जो भी प्रश्न हम लोग देखे हैं ये आप लोग को समझ में आया होगा, आप लोग को इससे बहुत ही हेल्प होने वाला है। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।